हलो स्टुडेंट्स आज बात करते हैं 3D आकरतियों की जिस पर अपन बात करेंगे घन और गनाब की तो सबसे पहले बात करते हैं गनाब की तो गनाब कैसा होता है गनाब होता है एक आयतकार स्वरूप जो हवा में भी इस्तान गेरता है यह हो गया घनाब इसका सबसे अच्छा एक्जामपल अपन ले सकते हैं माचिस की डिब्बी और अपना रूम अपने रूम में देखो अपने रूम में बेटे हो तो कितने कौने होते हैं चार तो उपर वाले कौने और चार ही नीचे वाले कौने अपने इनको नाम दे दिया A, B, C, D, E, F, G, H यह होगे आठ कौने अगर कौनों की बात करें तो कौने कितने होगे आठ अगर बात करें किनारों की तो किनारे कितने होते हैं किनारों की बात करें तो किनारे कितने हो गए देखो एक ये वाला किनारा एक ये वाला किनारा दो तीन चार इसके सेम पीछे भी होगे चार चार आठ नो दैस ग्यारा बारा तो किनारे कितने हो गए किनारे हो गए 12 अगर बात करें फलक की तो फलक कितने होते हैं फलक मतलब आयती है सुरूप देखो फलक कितने हो गए एक तो ये A, B, C, D और एक इसके पीछे होगा दो और एक इस साइड वाला तीन और एक इधर वाला एक ये वाला, एक ये वाला चार और एक उपर और एक नीचे, कितने होगे? 6, जैसे अपने एक रूम में देखते हैं तो एक होता है चारो दीवारे, चार और एक छत और एक फर्स, तो कितने होगे? 6 इसकी फलक हो जाएंगी अब बात करते हैं इसकी देखो, ये वाली को अपने क्या कहेंगे? जैसे लंबाई बोल देते हैं इसको ठीक है? ये इसकी चोड़ाई होगी ये वाली बुजा इसकी चोड़ाई होगी तथा इस वाली बुजा को C, B को उचाई बोलते हैं तो इसका आयतन क्या होगा? तो गनाप का आयतन होता है गनाब के अगर आयतन की बात करें तो गनाब का आयतन होता है लंबाई गुणा चोड़ाई गुणा उचाई गनाब का आयतन क्या होता है लंबाई गुणा चोड़ाई गुणा उचाई अगर बात करें संपून प्रिष्ट छेत्रफल की संपूर्ण प्रिष्ट छेतर फल मतलब इसके सारी फलकों का छेतर फल देखिए, एक आयत ये वाला है, इसके पीछे भी एक आयत होगा तो सारे, तो दो गुणा, लंबाई प्लस, इसके पीछे आयतन देखो लंबाई और ये कितनी है भुजा H तो लंबाई गुणा उचाई इसके पीछे भी होगा ठीक है तो दो गुणा लंबाई प्लस उचाई ठीक इसी तरीके से B, H, G, C है साइड वाला फलक है उसका क्या होगा B गुणा H B गुणा H तथा इस साइड में भी एक फलक होगा तो उसका चेतरफल दुबना हो जाएगा अगर बात करें उपर वाले चेतरफल की C, G, F, D एक तो ये चेतरफल है क्या चेतरफल होगा L गुणा B तथा उपर चेतरफल तथा नीचे वाला फलक दो बार ये हो जाएगा तो यहां से दो कॉमन ले लें तो ये आजाएगा L, B, B, H तथा L, H तो गुणाब का संपून परिष्ट चेतरफल होता है दो गुणा लंबाई गुणा चोड़ाई प्लस चोड़ाई गुणा उचाई अगर बात करें इसके विकर्ण की विकर्ण मतलब होता है इस पे सबसे बड़ी भुजा गनाब की सबसे बड़ी भुजा तो विकर्ण की बात करें तो विकर्ण कौनचा कौनचा होगा C से E वाला मतलब दो वीपरित कौनों को मिला दे दो भी प्रित कुनों भी मिला दे जैसे हैं अपने एक रूम में बेटे हैं तो एक तरफ से दूसरे को ने को मिला है ठीक किस किते विकरण होंगे एक तो B का E से F से होगा B F विकरण हो जाएगा और एक H D विकरण हो जाएगा तथा A G बिकर्ण हो जाएगा और एक B F होई गया E C बिकर्ण हो हो जाएगा E C विकर्ण हो जाएगा तो विकर्ण की लंबाई केतने होगी आयत में कितनी होती है आयत की होती है root L square plus B square तता घनाम में हो जाएगी L square plus B square plus H square यह होता है धनाप का आयतन L गुणा B गुणा H यह होता है संपूर्ण प्रिष्टिय चेतरफर 2 गुणा लंबाई गुणा चोड़ाई प्लस उचाई गुणा चोड़ाई प्लस लंबाई गुणा उचाई तता विकर्ण होता है जो कि सबसे बड़ी बुजा होती है root of L square plus B square plus H square अब बात करें अपन घन की ठीक है घन में भी सेम यही पेराबिटर लेते हुए चलते हैं तेको घन में क्या होता है घन कैसा होता है घन में सभी बुजाएं बराबर होती है अगर यह बात करें घन है तो इसमें क्या होता है सभी बुजाएं बराबर होती है सभी बुजाओं का मतलब लंबाई बराबर होती है चोड़ाई बराबर होती है और उचाई बराबर होती है किसके मालिया A के जैसे लंबाई बराबर हो गई B के बराबर उचाई इसको मालिया A जो इसके क्या है बुजा है ठीक है इसको मालिया बुजा A थीक है, इसमें भी वही आठ कोने होंगे आठ कोने हैं, एक, दो, तीन, चार ये आठ कोने होगे किनारे होगे बारा तथा फलट भी होगे, मतलब लंबाई बराबर चोड़ाई, बराबर उंचाए बराबर बुजा ए थीक है, उसी परकार से हम इसका आयतन निकाल देंगे तो आयतन इसका आयतन क्या हो जाएगा आयतन कहुता है LBH आयतन क्या हुआ LBH मतलब A गुणा A गुणा A बराबर A की घात 3 मतलब बुजा क्यो मतलब बुजा क्यो अगर बात करें संपून प्रिष्टी चेत्रफल की संपून प्रिष्टी चेत्रफल क्या हो जाएगा संपून प्रिष्टी चेत्रफल हो जाएगा 6 गुणा 6 गुणा लंबाई प्लस लंबाई गुणा चोड़ाई 2 गुणा लंबाई गुणा चोड़ाई प्लस उचाई गुणा लंबाई हो जाएगा 6a square तो अगर बात करें संपूर्ण प्रिष्ट छेत्रफल की घं के तो घं का संपूर्ण प्रिष्ट छेत्रफल क्या होता है 6a square अब बात करते हैं इसके विकर्ण की विकर्ण क्या होता है वो ही सबसे बड़ी बुजा देखो सबसे बड़ी बुजा बराबर L² प्लस B² प्लस A² इसमें क्या करेंगे A² प्लस A² प्लस A² तो एक इतना हो जाएगा 3A² का अंडर रूट ले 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 तो क्या हैगा रूट 3A तो घन का विकर्ण क्या हो गया रूट 3A तो इसके फॉर्म ले क्या आएंगे घन का आयतन होता है बुजा क्यूब और घन का संपूर्ण प्रिष्टि चेत्रफल होता है 6A² और विकर्ण होता है रूट 3A तो आज हमने सीखा कि घन और घनाप का आयतन चेत्रफल तथा विकर्ण अब आके देखेंगे इन पर आधारित प्रश्ण competition में किस प्रकार से आते हैं जैसे ये सवाल दिया है कि उस घन का आयतन क्या होगा जिसका विकर्ण दिया है 4 रूट 3 तो घन का विकर्ण क्या होता है घन का विकर्ण ऐसे अभी पढ़ा विकर्ण बराबर पड़ा था A root 3 A क्या थी? गन की बुजा जो कि क्या दिया हुआ है? 4 root 3 यहां से क्या होगा? root 3 से root 3 cancel तो बुजा क्या जाएगी? 4 cm अब अपन आयतन आसाली से निकाल चकते हैं तो गन का आयतन क्या होता है? आयतन होता है Q मतलब 4 का Q बराबर 64 cm Q तो हमने देखा विकर्ण दिया हुआ था तो किस प्रकार अपन ने आयतन निकाला? अब दूसरा प्रश्ण लेते हैं देखे एक कमरे की लंबाई, चोड़ाई तथा उचाई करम से 5, 4 और 3 मिटर दे रखी है तो इसमें सबसे बड़ी बास की छड़ी की लंबाई ग्याद कीजिए तो देखो लंबाई दे रखी है, चोड़ाई दे रखी है उचाई दे रखी है तो ये तीन चीज किस चित्र में दे रखी होती है? गनाब में तो गनाब में गनाब में उस सबसे बड़ी बास की छड़ी की लंबाई ग्याद करनी है जो इस कमरे में पूर्ण तया रखी जासके तो गनाब के अंदर सबसे बड़ी गुजा कौन सी होती है गनाब का विकर्ण तो गनाब का विकर्ण की बात करेंगे तो गनाप का विकर्ण क्या होता है गनाप का विकर्ण होता है अंडर उड लंबाई का स्क्वेर प्लस चोड़ाई का स्क्वेर प्लस उचाई का स्क्वेर तो क्या दिया है अपने को लंबाई दे रखी है पाँच पाँच का स्क्वेर कितना हुआ 25 हुआ 4 का स्क्वेर 16 प्लस 3 का स्क्वेर 9 तो इनको जोडने पे पाया यह होते हैं 25 और 25 प्चीस 50 तो इसका अडरूट आएगा 5 रूट 2 सेंटिमेटर चलो अगला परशन देखते हैं अगला परशन क्या बोल रहा है कि गनाप का आयतन एक गन के आयतन का दुगना है तो गनाप का आयतन देखो जैसे परशन में कहा है तो इसे करेंगे तो गनाप का आयतन क्या होता है गनाप का आयतन होता है पहले लिखो गनाप का आयतन है गनाप का आयतन बराबर है एक गन के आयतन का गनाब का आयतन गनाब का आयतन गनाब की विमाई दे रखी है 9 cm, 8 cm तथा 6 cm तो गन का संपूर्ण पृष्ठ शीत्रफल याद करो तो पहले क्या करेंगे गन का आयतन याद करेंगे जिस से क्या पता लेगा कि गन की भुजा जाएगी चलो किस प्रकार करते हैं तो गनाब की विमाई दे रखी है गनाब की विमाई दे रखी है लंबाई बराबर 9 चोड़ाई बराबर 8 और उचाई बराबर 6 तो इससे पन क्या कर सकते हैं गनाब की गनाब का आयतन निकाल सकते हैं तो गनाप का आयतन क्या होता है? गनाप का आयतन होता है लंबाई गुणा, चोड़ाई गुणा, उचाई, तो लंबाई कितनी? 9, चोड़ाई कितनी? 8, और उचाई कितनी? 6, किसके बराबर है? दो गुणा घन का यतन घन का यतन देखो दो से काटा इसको तीन बार तो नोती 27 और ये गुणा 8 बराबर हो गया घन का यतन क्या होता है बुजा क्यूब यह हो गई बुजा क्यूब यहां से अपन बुजा निकाल सकते हैं बुजा बराबर आया 27 गोणा 8 की पावर 1 बटा 3 मतलब गन्मूल तो 27 का गन्मूल कितना होता है? 3 और 8 का गन्मूल कितना होता है? 2 तो मतलब बुजा कितनी आई? 6 सेंटीमिटर देखो बुजा आ गई 6 सेंटीमिटर अपने वो पूचा क्या है? घन का संपूर्ण प्रिष्ट चेतरफल तो आपने इससे पहले देखा था घन का संपूर्ण प्रिष्ट चेतरफल कितना होता है घन का संपूर्ण प्रिष्ट चेतरफल होता है घन का संपूर्ण प्रिष्ट चेतरफल बराबर होता है 6a² 6 गुणा बुजा स्क्वेर तो 6 बुजा कितने आई? 6 cm 6 का स्क्वेर मतलब 6 गुणा 36 बराबर होता है 206 cm स्क्वेर तो अपने देखा कि गनाप का आयतन जो कि घन के आयतन का दुगुना था उससे अपने घन की पहले तो बुजा निकाली बुजा से अपन संपोन पृष्टं चेतरफल निकाल जकते हैं अब देखिये एक और प्रशंद देखते हैं अगले प्रशंद की बात करें तो अगला प्रशंद भोल रहा है कि एक लकडी का डिबबा है उसकी माप दे रखी है तो लकडी का डिब्बा दे रखा है तो उसकी माप क्या दे रखी है लंबाई बराबर 20 गुणा 12 गुणा तथा 10 सेंटीमिटर क्यूब मतलब गनाव का यतन दे रखा है तथा लकडी के डिब्बे की मोटाई 1 सेंटीमिटर है मोटाई दे रखी है एक सेंटीमिटर तो बक्से को बनाने में प्रिउक्त हुई लकडी ज्याद करो देखो गनाब कुछ इस परकार का होता है तो अगर लकडी के डब्बे की बात करें लकडे की डिब्बी की बात करेंगे तो देखो कुछ मोटाई होगी इसकी इस परकार से मोटाई होगी ना तो मोटाई होगी तो वो भी तो आयतन उसी के अंदर होगा वो भी तो आयतन उसी के अंदर होगा जैसे ये बाहरी हो गया ये बाहरी आयतन हो गया लेकिन अगर इसके अंदर की बात करें तो एक बिटर, मोटाई के बाद अंदर वाला पर्ट इस स्टार्ट हो रहे है तो क्या होगा? एक, लमबाई में और नीचे वाली लमबाई में एक मतलब, एक यहां ज़्यादा है, एक यहां ज़्यादा है इसको कम कर दे, तो कम करेंगे तो लंबाई कितनी हो जाएगी लंबाई में से क्या करेंगे एक यहाँ पर मोटाई जाद है और एक यहाँ पर मोटाई जाद है तो इसमें से दो कम कर देंगे तो कितना आएगा 18 अब बात करते हैं चोडाई की चोडाई में क्या होगा चोड़ाई में भी सेम इधर से मोटा है और इधर से भी मोटा है तो क्या जाएगा ये 12-2 बराबर 10 अगर बात करें उचाई की उचाई में भी 2 कम होगा क्यों कम होगा क्योंकि इसमें भी तो 2 मिटर मोटाई है 2 मीटर मोटाई है ना इसमें भी और इधर भी 2 मीटर मोटाई है तो मैं लगा दोनों तरब से 1 मीटर 1 मोटाई है तो 2 कम हो जाएगी फिर से इसमें 2 8 माइनस 2 बराबर 8 अब निकालना है कि इसमें प्रियुक्त हुई लकड़ी तो देखो ये मोटाई वाला पार्ट क्या है जो कि मोटाई वाला पार्ट है वो ही तो लकड़ी है इसकी ठीक है तो क्या करेंगे इस प्रकार के प्रशनों को हल करते समय बाहरी आयतन माइनस आंत्रिक आयतन जैसे प्रशन पढ़ा था अपने चारो रास्ते वाला तो क्या किया था बाहर का चेतर फल माइनस अंदर का चेतर फल किया था तो अपने पास ये वाला मान आया था ठीक उसी प्रकार बाहर का आयतन माइनस अंदर का आयतन तो बाहर का आयतन कितना है बाहर का आयतन माइनस अंदर का अयतन तो बाहर का अयतन कितना था बाहर की विमाई कितनी थी ये थी तो 20 गुणा 10 गुणा 12 गुणा 10 माइनस होगा नहीं विमाई क्या आई एक तो 8 है 18 आई एक 10 आई पर एक 8 है तो 8 गुणा 10 गुणा 8 ये कितना हैगा 12 दूनी 24 तो 2400 सेंटीमीटर क्यूब बाहर का आयतन कितना है 2400 सेंटीमीटर क्यूब माइनस 18 अठे 144 144 ये 0 तो इन दोनों का माइनस करने पर हम पाहेंगे कि इसका उत्तर 960 सेंटीमीटर क्यूब है तो लकडी का जो छित्तर फल हुआ जो कि इसकी मुटाई में था तो उसका आयतन होगा 960 सेंटीमीटर क्यूब अब अगला प्रस्ण देखते हैं किसी गनाब के सम्मुक प्रिष्ट का छित्तर फल XYZ है तथा इसका आयतन V है तो V XYZ के बीच में क्या समंद स्तापित होगा देखो सवाल क्या है कि गनाब के सम्मुक प्रिष्टो का छित्तर फल दे रखा है तो ये गनाब है इसके आमने सामने प्रिष्टो का छित्तर फल पहले सी दिया हुआ है देखो आमने सामने का मतलब यदि इस आयत की बात करें तो इसके सम्मुक प्रिष्ट कौन सा है इसके पीछे वाला तो इन दोनों का 6 फलका मान दे रखा है X तो X बराबर क्या लिखेंगे लंबाई गुणा चोड़ाई ठीक उसी परकार इसके सामने वाला दे रखा है इसके सामने वाला दे रखा है Y लिखेंगे क्या लंबाई गुणा उचाई ठीक है और ठीक उसी परकार से Z बराबर जो की उपर का प्रिष्ट है और नीचे का प्रिष्ट है उसका दे रखा है Z Z बराबर चोड़ाई गुणा उचाई ठीक है और आयतन अपने को पता ही है आयतन बराबर, इसमें बोलना है ना इसका आयतन V है, V क्या होता है लंबाई गुणा, चोडाई गुणा, उंचाई ठीक है, अब क्या करेंगे जैसे कि अपन इन टीनों को गुणा करें, गुणा करेंगे तो क्या पाएंगे x y z बराबर देखो l दो बार है मतलब l square गुणा b दो बार है b square और h दो बार है h square इसका मतलब क्या हुआ कि x y z बराबर क्या होगा देखो l b h l गुणा b गुणा h को square कर दिया इस पर गार कर सकता हूँ देखो ये क्या इस्ति बन रही है ये तो ये वाली इस्ति है मतलब x y z बराबर मैं v square लिख सकता हूँ तो v बराबर क्या जाएगा एक तो ये समन्द इस्तापित हो गया ये समन्द इस्तापित हो गया तो v बराबर क्या जाएगा तो V ब्राबर आजाएगा अंडर रूट X Y Z तो इन दोनों के बीच में समंध क्या है या X Y Z ब्राबर V स्क्वेर किसी गनाब के तीन क्रमा गत किसी गनाब के तीन क्रमा गत प्रिष्टों का चेतर फल अलग-अलग 12 सेंटिमेटर है देखो अलग-अलग बात कर रहा है मतलब इस प्रिष्ट का चेतर फल अलग-अलग 12 सेंटिमेटर स्क्वेर है मतलब इस प्रिष्ट का चेतर फल भी 12 है इस प्रिष्ट का चेतर फल भी 12 है आमने सामने की बात हो रही है और उपर वाले के आमने सामने का प्रिष्ट क्या चेत्रफल भी क्या है 12 है मलब तीनों का चेत्रफल 12 है तो इसका आयतन क्या होगा अभी अपन ने पढ़ा कि X Y Z क्या था सम्मुक प्रिष्टो का चेत्रफल तो उसका आयतन क्या होगा आयतन और चेत्रफलों में क्या समन था V square बराबर X Y Z तो V square करेंगे तो क्या हैगा 12 गुणा 12 गुणा 12 देखो इसका अगन root लेए root लेने पर क्या हैगा 12 गुणा 12 गुणा 12 देखो इन दोलों से 12 बाहरा जाएगा ठीक है तो 12 अंडर root में 12 को क्या लिख सकता हूँ 4 गुणा 3 4 गुणा 3 तो 4 का अंडर root कितना आजाएगा 2 तो मतलब 24 root 3 cm क्यूब इसका क्या जाएगा आयता ना जाएगा धन्यवाद दोस्तो जैश्री राम पर देट पहला से पर देट बज़ेता है पर देट बज़ेता है पर देट बज़ेता है जाएगा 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 वीना पाणी की अनुकंपा से संकर्व करते हैं की कटिन परिश्वम उत्रस्वलगन समन में वैपॉन आत्मिस्वास के योग से हम अपना लक्षे प्राप्त कर रहे हैं तथा भविशे में भी करते रहेंगे और जो कुछ करनी है उसके लिए नहीं सब्द हमारे सब्द कोश में नहीं है जैसे जिराम आंसर की ज़दी लगानी है आज का ये बद बड़ी सफलता का दिल आरेस्प्रोपर ये इस प्रोपर ठाइंड यू पैर्च आपलन शांतार पानी और लॉष्ट से ढर्पारिया इस ने पुरा जोड लगा लिया और जब एक दो मिनट तक उसको दवाय का और बिलकुल जब लगागई या भी दबाई रखा तो ये मर जाएगा तब उसको छुड़ा वो जब बाहर वापिस आया तो उसने कर गुरू जी आपने क्या किया मैं तो क्या प्यूजरा गोर आप तो उटा बेर तो माजने चले तो गुरू ने कहा कि बिल्कुल मास्ट में आपको कैसा महसूस हो रहा था बाति को हो ए Beli अगरा अपने किसी वी चीज को आप चाहिव करना चाहते हों बहुत म भावर आप उसमें लगा हुए को दक से और व शिवड़त कर देस के तो मैं नहीं समझता कि और यह आतु क्यों लखत आप अप्यों लक्शे आप से इसके बाद प्रांसना पत्राइज जानल है विनोजी चोहन का भी यह इस्तंब है यह आप सब के प्याप्पे में ले रहा हूं आपके लिए के लिए पत्राइज विए यापके लिए झाल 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 झाल